आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें कि कैसे हम 70% तक का return प्राप्त कर सकते हैं एक IPO के through. This is going to be one of the best IT IPO. और इस वीडियो में कुछ क्वेश्चंस के आंसर किए जाएंगे जहां पर क्लाइंट डिटेल्स भी बताई जाएंगी। हमारे को कुछ फीडबैक आ रहे हैं कि सर क्लाइंट के बारे में बताइए इसके, तो वो सब आपको डिटेल बताएंगे इस वीडियो के अंदर। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें किस IPO की बात कर रहे हैं हम, तो हम बात कर रहे हैं mindset happiest minds IPO, the mindful IT company, जिसका टैगलाइन है बॉन्ड डिजिटल बॉन्ड एजाइल। दोनों का बहुत इंपॉर्टेंस है, पूरा डिटेल में समझाएंगे क्या मतलब होता है डिजिटल का, क्या मतलब होता है एजाइल का, ताकि आप कंपनी का फंडामेंटल समझ सकें, तभी उसमें इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। सबसे पहला सेक्शन नंबर वन, हमने इसको चार सेक्शन में डिवाइड किया है। सबसे पहले सेक्शन में इसका जो डिटेल है IPO का वो ये है कि सात तारीख से खुलेगा मंडे से, तो आप मंडे को लगा सकते हैं इसमें पैसा, और नौ तारीख को बंद हो जाएगा, जिसमें ये फ्रेश इशू कर रहे हैं एक सौ दस करोड़ के, और ऑफर फॉर सेल OFS है करीब तीन दशमलव पांच करोड़ शेयर्स के। तो इसकी जो फेस वैल्यू है दो रुपए की है और प्राइस रेंज है 165 टू 166 और लॉट साइज है 90 का, चाहे आप 90 कीजिए चाहे 180 चाहे ऑनवर्ड, जितना आपको करना है। तो अगर हम बात करें माइंडसेट हैप्पी माइंड्स कंपनी की, तो इनका बेसिक फंडामेंटल है कि ये लोग कस्टमर के साथ उनके बिजनेस वैल्यू को इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो कस्टमर का पहले बिजनेस मॉडल समझेंगे, फिर देखेंगे कि डिजिटल के थ्रू कैसे एडिशनल नए क्लाइंट्स लेके आए उनके पास में, और उसके बाद में फिर उनको कैसे वो प्रिफर्ड वेंडर बने उनके आगे कोई भी डेवलपमेंट होगा उनके IT segment में तो वो उनको हेल्प मिलेगा। तो इससे बिजनेस भी खुश क्योंकि नया रेवेन्यू आ रहा है, और कंपनी भी खुश, Happiest माइंड, क्योंकि उनके पास क्लाइंट रिटेन हो रहे हैं और उनके पास नए प्रोजेक्ट चल रहे हैं। तो ये बहुत सारे काम करते हैं उसके रेफरेंस में, जैसा हम उनको आपको थोड़ा डिटेल में समझाने की कोशिश करेंगे कि हम क्यों बोल रहे हैं, इनका क्या अच्छा काम है। तो देखिए, इनका सबसे अच्छा पोर्शन यह है कि इनके पास प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विसेज है, जिसमें आपके काफी सारे काम आते हैं जो आपको एंटरप्राइज SaaS service provide करते हैं, कंसल्टेशन प्रोवाइड करते हैं ताकि आपको हेल्प करें बिजनेस में करने के लिए। और टेक्नोलॉजी में देखिए, हर तरह की टेक्नोलॉजी इनके पास, डेवऑप्स है जो कि एजाइल का मेन बेसिक फंडामेंटल रहता है, उसके बगैर आप एजाइल डेवलपमेंट नहीं कर सकते हैं। मोबिलिटी आपके हर डिवाइस पे ये लोग डेवलपमेंट करते हैं, चाहे फ़ोन हो, चाहे आपका आईपैड हो, चाहे आपका डेस्कटॉप हो। और टेस्टिंग के लिए भी प्रोवाइड करते हैं, ऑटोमेशन टेस्टिंग, जावा सोर्स करते हैं, हाई हाई हार्डवेयर पूरा प्रोवाइड करते हैं। और ये इनके साथ में काफ़ी सारे इंटरनेट ऑफ थिंग्स प्लेटफॉर्म सब कुछ अवेलेबल है इनके पास में करने के लिए। तो प्रोडक्ट इंजीनियरिंग में बहुत ही अच्छी माहिर हासिल है इनको, और जिससे एडवांटेज मिलता है जो कस्टमर है जो उनके साथ आते हैं उनको ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना पड़ता आईटी में और प्रोडक्ट के रेफरेंस में वो उनको बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल बन जाता है उनका रेवेन्यू। अगर यहाँ बात करें फ्रेश इशू जो हमने किए हैं वो करीब करीब तीन दशमलव छह करोड़ के आसपास हैं, जिसमें रिटेल सेगमेंट के पास 35% का हिस्सेदारी रहेगी। मिनिमम आप चाहें तो चौदह हजार नौ सौ चालीस रुपये लगा सकते हैं, मैक्सिमम क्योंकि दो लाख की लिमिट होती है तो जो मैक्सिमम लॉट होगा वो आपका one lakh ninety four thousand two hundred twenty का रहेगा। अब हम बात करते हैं सेक्शन टू की, जिसमें हम आगे आपको डिटेल बताएंगे एजाइल कैसे काम करते हैं। तो HAPPIEST माइंड ने पहले ही फ्रेमवर्क में दिखा दिखा दिया था कि एजाइल में काम करने से बहुत फायदा मिलता है। थोड़ा सा डिटेल में समझाएंगे आपको ताकि आपको समझ में आए वाटरफॉल क्या होता है, एजाइल क्या होता है। आईटी के टर्म्स हैं, हम खुद आईटी में काम कर चुके हैं, पहले हमने आईआईटी से ग्रेजुएशन किया है और उसके बाद में हम तीन कॉन्टिनेंट में काम कर चुके हैं। अब फिर अपने पैशन के लिए हम स्टॉक मार्केट में हैं पिछले बीस सालों से, तो इसलिए हमें ये सारा इनसाइड इन्फॉर्मेशन पता है इसके रेफरेंस में कि कैसे क्लाइंट का काम होता है। तो अब देखिए एजाइल का क्या मतलब होता है। पहले जो डेवलपमेंट हुआ करता था वो सारा का सारा वाटरफॉल में हुआ करता था, मतलब कि आपने बिजनेस ने बताया कि मुझे ये सॉफ्टवेयर चाहिए, उनकी आईटी डिपार्टमेंट चला जाएगा, छह महीने के बाद प्रोडक्ट लेके आएगा। तो आपने सपोज आपने कहा कि मुझे बैंगन का भरता बनवाना है, वो कद्दू की सब्जी बना के ले आएंगे आपके लिए छह महीने के बाद। आपको पता भी नहीं लगेगा कि वो कद्दू काट रहे हैं और <laughs> आपका आपका बैंगन की जगह पे कद्दू बन के आ जाएगा। पर एजाइल में क्या होता है, एजाइल में आपको हर स्टेप पे प्रोडक्ट दिखाया जाता है। पहले कुछ का ड्यूरेशन होता है, कोई एक महीने में दिखाता है, कोई दो हफ्ते में दिखाता है, कोई एक हफ्ते में भी दिखाता है। तो बिजनेस के साथ में इंटीग्रेट होता है उनका, और हर बार बताते हैं, जब वो शॉपिंग करने भी जाएंगे तो बताएंगे कि हम कद्दू लेने जा रहे हैं या फिर हम बैंगन लेने जा रहे हैं। ऐसा ना हो कि आप तो जब खरीदेंगे तभी पता लग जाएगा कि आप कद्दू खरीद के लाएंगे तो कद्दू की सब्जी बनेगी, आपकी बैंगन की सब्जी तो नहीं बन सकती, बैंगन का भरता तो नहीं बन सकता है। तो इसलिए ये एक अच्छा फ्रेमवर्क है जिसमें क्लाइंट को बहुत फायदा मिलता है, वो अपने प्रोडक्ट को बनते हुए देख सकते हैं और अपना प्रोडक्ट का बहुत जल्दी जल्दी फीडबैक बता सकते हैं। तो ये अच्छा सा अच्छा काम रहता है एजाइल के लिए। अब इसमें उन्होंने एजाइल में क्या किया हुआ है, देखिए यहाँ पर अगर उनकी वेबसाइट को दिखाएं आपको डिटेल में, तो एजाइल में इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट किया हुआ है उन्होंने। एजाइल के लिए डिफरेंट टाइप की स्ट्रक्चर चाहिए, क्लाउड बेस्ड इंप्लीमेंटेशन चाहिए, तो वो सब उन्होंने किया हुआ है। सिक्योरिटी सर्विस की है उन्होंने, बहुत सारे पार्टनर्स किए हुए हैं उनके साथ में, और सिक्योरिटी टोकन्स करके उन्होंने काफी अच्छा काम किया। साइबर सिक्योरिटी सब उनका बहुत अच्छा प्रोडक्ट डेवलपमेंट के रेफरेंस में अच्छा काम है। Please consult your financial advisor before investing in trading, as trading is a risky business. अब अगर एक और इनकी बात करें यहाँ पर, तो इनके बिजनेस वैल्यू बहुत अच्छी है, क्योंकि अब देखिए हर क्लाइंट अपना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं कर सकता है, तो उन्होंने क्लाउड पे बहुत एम्फेसिस दिया है कि क्लाउड बेस आप कीजिए, जितना आप यूज करेंगे उतना आप, उतना आपको पे करना पड़ेगा पे पर यूज के बेसिस पर। मोबिलिटी कि आप कहाँ पे काम कर रहे हैं, कहाँ पे नहीं कर रहे हैं, क्या आपका प्रोडक्ट डेवलपमेंट मोबाइल केपेबल होना चाहिए कि नहीं, और सोशल कंप्यूटिंग, इसमें आप पता लगाएंगे कि कस्टमर कैसे फीडबैक दे रहा है, क्योंकि आपने अगर ऐप पे स्टोर पे ऐप डाली हुई है तो उसमें आपके रेटिंग के बेसिस पर, आपके कस्टमर फीडबैक के बेसिस पर वो ऑटोमेटिकली वहां से इंसाइट लेते हैं और बताते हैं, फिर उसको एनालिटिक्स करके फिर आपको बताते हैं कि आपको कहाँ पे वीकनेस है, कहाँ पे काम करना है। तो अगर इसकी बात करें जो शेयर निकल रहे हैं, ये अशोक जो उनके फाउंडर हैं वो 80 लाख शेयर इसमें निकाल रहे हैं, और जेपीएम की कंसल्टिंग, जेपीएम की इन्वेस्टिंग फर्म सीएमडीआई, सीएमडीबी 2 जो है 2.72 करोड़ शेयर बेच रही है। हम बता रहे हैं कि ये एक बहुत ही इनोवेटिव कंपनी रहेगी आगे आने वाले टाइम के लिए, और इसका IPO इन्फोसिस और टीसीएस का भी बाप बनेगा। कैसे कह रहे हैं, इसका return बहुत ज्यादा आएगा, आपको समझाते हैं। देखिए, जब टीसीएस और इन्फोसिस का काम शुरू हुआ था तो ये लोग प्योर डेवलपमेंट सर्विस की तरह से काम करते थे, उनके पास प्रोडक्ट्स नहीं होते थे। अगर आप इसका देखें Happiest Minds का, तो इनके पास में बहुत सारे प्रोडक्ट अवेलेबल हैं ऑलरेडी जो कि ready to sell to customers, और इनका जो रेवेन्यू आता है वो मोर देन 95% डिजिटल सेगमेंट से आता है। और आपको पता ही है डिजिटल की ग्रोथ जो हो रही है ओवरऑल वो 35% टू 40% के आसपास हो रही है। वहां पर अगर आप टीसीएस और इन्फोसिस का देखें, उनका रेवेन्यू जो है वो मात्र 25% के आसपास है, 25% से भी कम है इनफैक्ट इन्फोसिस का। तो, तो दोनों में ग्रोथ में देखी जाएगी तो क्योंकि ये डिजिटल में बहुत ज्यादा है Happiest माइंड, और साथ ही साथ में इसका ज्यादा रेवेन्यू डिजिटल में आता है और डिजिटल की ग्रोथ बढ़ रही है, तो उसमें सबसे फायदा इसी को मिलेगा। प्रोडक्ट बेस है प्लस साथ में आपका डिजिटल में बहुत अच्छा काम है। तो मोबिलिटी सॉल्यूशन एक एग्जांपल बताएंगे आपको, उन्होंने बताया है, इनकी केस स्टडी जो बताई हुई है। जैसे भी आपको पता है कि अगर आईटी कंपनीज का कोई क्लाइंट है तो क्लाइंट का नाम नहीं लेते हैं। आप किसी भी क्लाइंट से बात कर लीजिएगा, वो अपने क्लाइंट का नाम नहीं बताएंगे, वो बताएंगे ऐसे कि हमने एक मोबिलिटी सॉल्यूशन डेवलप किया है, one of the largest US retailer. अब अगर आप हम यूएस में खुद रहे हैं तो हमें पता है रिटेलर में जो ब्रांड, जो स्टोर इन हाउस जिसमें आप जाके काम करते हैं, तीन के ही नाम आते हैं, और तीन में भी बल्कि दो ही हैं, वॉलमार्ट या फिर कॉस्को। तो दोनों में से किसी एक का इन्होंने डेवलपमेंट किया है। क्रोगर एक नंबर 3 है, उसको एक्सर रख सकते हैं, पर हो सकता है दोनों का भी किया हो, क्योंकि जब एक का क्लाइंट का मोबिलिटी सॉल्यूशन डेवलप कर देते हैं तो फिर वो सबको केस स्टडी को दूसरे रिटेलर को दिखाते हैं और सबका काम करते हैं। तो इस हिसाब से अगर प्रिडिक्ट किया जाए तो जहां तक हमें लग रहा है वॉलमार्ट और कॉस्को दोनों ही इनके कस्टमर हैं, चाहे थोड़ा काम करते हैं चाहे ज्यादा करते हैं, पर दोनों ही इनके कस्टमर होंगे। अब Happiest माइंड की बात करें तो आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के बारे में क्या होता है कि हर चीज अब इंटरनेट से कनेक्टेड है। आपको अपना नेटवर्क करना है, अपना ऑफिस बनवाना है, तो वो पूरा का पूरा आपको देखना है कि आप इंटरनेट ऑफ थिंग्स के बेसिस पर आप इसको एजाइल डेवलपमेंट करें, इंटीग्रेट करें अपना, और आपको वहां से फीडबैक कंटिन्यूअसली लेना है, कंसेप्ट करें, प्रोडक्शनाइज करें। तो ये बहुत अच्छी ऑफरिंग है इनके पास में इंटरनेट ऑफ थिंग्स की, हर चीज को इंटरनेट से कनेक्ट करके, और इनके पास में जो रिलेटेड सर्विसेज हैं वो बहुत अच्छी है। डाटा साइंस, आप इनका एनालिटिक्स कर सकते हैं, आईओटी प्लेटफॉर्म यूज कर सकते हैं, और इसके साथ में माइक्रोसॉफ्ट सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं, जो डायनेमिक्स वगैरह होती हैं माइक्रोसॉफ्ट की, सारी की सारी डिटेल आपको पता लग जाएंगी इसके यहाँ पर। तो बहुत ही अच्छा फ्रेमवर्क है इसका, इसके रेफरेंस में अगर देखा जाए तो।
तो अब अगर हम दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हम आपको बताना चाहते हैं कि हम निफ्टी और बैंक निफ्टी में एक्टिवली ट्रेड करते हैं और हम ये सर्विस पेड सर्विस प्रोवाइड करते हैं। फ्राइडे को हमें जैसा पता लगा था डाउ जोन नीचे गिरा, तो हमने सुबह तीन बजे अपने व्यूअर्स के लिए वीडियो डाला था कि आप थोड़ा सा सावधान रहिए और बैंक्स और स्टील में काफी तूफान मचने वाला है, गिरने वाले स्टॉक है, और वैसा ही हुआ और हमारे क्लाइंट्स को बहुत फायदा मिला। अगर आप इस हमारी पेड सर्विस को चाहते हैं तो प्लीज कॉन्टैक्ट अस at Bhavna Dhir number seven at the rate Gmail dot com. Charges are eight thousand rupees per month for month of September only. अब हम तीसरी सेगमेंट की बात चलकर बात करते हैं। तो तीसरे सेगमेंट में जाकर दिखाएंगे। तीसरे सेगमेंट में देखिए आपको जो इनके लॉन्ग, ये जो IPO निकल रहा है ये किस पर्पस के लिए निकल रहा है, तो आप समझिए इनका वर्किंग कैपिटल चाहिए इनको लॉन्ग टर्म के लिए, साथ में इसको प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए भी इनको नए नए सेंटर बनाने होते हैं, नए नए डेवलपिंग सेंटर बनाने होते हैं। तो नई टीम बनेगी, उनको नया ऑफिस चाहिए, नए हार्डवेयर चाहिए ताकि प्रोडक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए, टेस्ट करने के लिए उनको मिल जाए। सपोज रोबोट इंप्लीमेंट करना है उनको किसी ऑफिस के लिए, तो वो उसके लिए उनको रोबोट रिक्वायर करना पड़ेगा, फिर रोबोट की टेस्टिंग होगी उस लोकेशन पे, फिर जाके उसको करेंगे, तो उस उससे वो प्रोडक्ट बनेंगे और जिससे उनका आगे का रेवेन्यू बहुत अच्छा जाएगा। जब प्रोडक्ट एक सक्सेस हो जाता है तो कॉस्ट उसकी इनिशियली ज्यादा रहती है, पर जब सक्सेसफुल हो गया तो उसकी सारी कॉस्ट निकल आती है और साथ में दस प्रोडक्ट की और कॉस्ट निकाल के आता है। तो बहुत अच्छा फ्यूचर ग्रोथ है। इनकी अगर प्रेजेंस देखी जाए तो नॉर्थ अमेरिका में प्रेजेंस है, यूरोप में प्रेजेंस है, ये एशिया में इंक्लूडिंग इंडिया और सिंगापुर, और साथ में ऑस्ट्रेलिया में भी प्रेजेंट है इनके क्लाइंट बेस। तो बहुत वाइड स्प्रेड कॉन्टिनेंट में काम करते हैं। इनकी अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो जो इनका करंट ईयर का रेवेन्यू है उसमें 714 करोड़ का सात सौ चौदह करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ है वर्सेस 601 करोड़ के आसपास। तो मोटा मोटा बात करें तो करीब करीब आपका 20% का रेवेन्यू इंक्रीमेंट हुआ है उनका यहाँ पर। दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा। अब अगर इनकी बात करें, इनके पास में काफी अच्छी एडवाइजरी सर्विस है, इंजीनियरिंग डेवलपमेंट करते हैं, प्रूफ ऑफ कंसेप्ट डेवलप करते हैं और कस्टमर के प्रेमिसेस पे उसको इंप्लीमेंट करते हैं, टेस्टिंग करते हैं। ऑटोमेशन टेस्टिंग में बहुत अच्छा काम है इनका डिजिटल सेगमेंट में। डिजिटल में टेस्टिंग आप नहीं कर सकते, अगर ऑटोमेशन नहीं है तो आप नहीं काम कर सकते। तो उस हिसाब से इनका बहुत अच्छा सेगमेंट है वहां पर। एक और इनका क्लाइंट का एग्जाम्पल देंगे, mobile application development kit for leading consortium of telecom major. अब उसमें दो ही नाम आ जाते हैं, तीसरा तो मैंने ऐसे ही डाला है, AT&T and Verizon। जैसा आपको पता है ये दोनों मेजर कंसोर्टियम है, अलग अलग कंट्रीज में इनके पास में अवेलेबल है। AT&T US में मेजर है पर्टिकुलरली, और भी कंट्रीज में है उसका। तो दोनों में से एक के पास इनके पास, और हो सकता है दोनों के पास ही इनके क्लाइंट बेस है यहाँ पर। अगर हम इनके पार्टनर्स की बात करें जो टेक्नोलॉजी पार्टनर है, अमेजन AWS, जैसे हमने बताया क्लाउड पे काम करते हैं, तो वेब सर्विसेज AWS की मिलेगी, AWS की सर्विस मिलेगी जो ये काम करते हैं इसके साथ में मिलाकर। आप सिट्रिक्स सर्वर जिसे रिमोट कनेक्टिविटी आप कर सकते हैं वो उनसे इंक्लूडेड है इनके पास में। माइक्रोसॉफ्ट डायनेमिक्स जिसके आपको वेबसाइट की सारी डिटेल पता लग जाती है। मोंगो डीबी जिससे आपका डाटाबेस वगैरह का काम करते हैं, तो बहुत अच्छा काम है इनके पास में। आरएसए सिक्योरिटी जिससे काम चलता है इनका, ओरेकल।
आपको नेट सूट मिलेगा डॉट नेट एप्लीकेशन बनाने के लिए, म्यूलसॉफ्ट जो कि एपीआई इंटीग्रेट करते हैं उससे मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा काम करते हैं ये लोग अपने रेफरेंस में करने के लिए, जो आगे आकर इनको बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट डेवलपमेंट की तरह से काम के लिए बहुत अच्छा काम करेगा। एक और इंफॉर्मेशन जो इनकी है आपको बता दें अभी यहाँ पर। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमने यहाँ पर एजुकेशन वीडियो की एक सीरीज बनाई हुई है जिसमें आप आराम से अपने टाइम के बेसिस पर वीडियो देख सकते हैं। सिर्फ एक रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपके पास पंद्रह मिनट का टाइम है तो आप प्लीज़ इस वीडियो को जरूर देखिए। हमने दोनों में बनाया है, इंग्लिश और Hindi, seven mistakes to avoid in market. आपको इसका अपना जरूर वीडियो देखना चाहिए। आपको हमें उम्मीद है कि कुछ ना कुछ आपको इससे इंफॉर्मेशन मिलेगी। और दोस्तों, आपको बताना चाहते हैं कि हमने ये पूरा एक सत्तर पेज की इसकी जो रिजल्ट है सारा का सारा पूरा डिटेल स्टडी किया है, ऑडिटेड रिजल्ट जो हमें मिला है पूरा का पूरा स्टडी करने के बाद में इसका रिकमेंडेशन यह है कि इनके पास एसेट क्वालिटी बहुत अच्छी है, डेप्ट बहुत कम है, जिसकी वजह से ये अच्छा आउटपुट बनेगा आगे आने वाले टाइम के लिए। और इनके पास डाटा एनालिटिक्स का बहुत अच्छा काम चलता है। कैसे, अभी बताते हैं। देखिए डाटा एनालिटिक्स में होता क्या है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो डाटा एनालिटिक्स में ये करते हैं, जैसे हम आपको बताते हैं, एनालिटिक्स में बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। बिग डाटा इंजीनियरिंग करते हैं, डाटा साइंस करते हैं, जिसके थ्रू पता लगाते हैं कि कहाँ पे प्रोडक्ट अच्छे चल रहे हैं, क्या प्रोडक्ट उनका रिजल्ट अच्छा आ रहा है, क्या मार्केट में डिमांड चल रही है किस चीज़ की। तो ये सब इनके लिए बहुत ही अच्छा फ्रेमवर्क डेवलप कर देते हैं, जिसके थ्रू कॉग्निटिव कस्टमर एनालिटिक्स करते हैं और नए कस्टमर को ऑनबोर्ड कराते हैं अपने क्लाइंट्स के लिए। ये बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू बिजनेस को प्रॉफिट मिलता है। तो एक बार कस्टमर आ गया तो अब कुछ नहीं है। अब हम कंक्लूजन सेक्शन में चलते हैं। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन इनका जैसा हमने बताया मेजर अर्निंग रेवेन्यू है जिसमें सब कुछ इंक्लूडेड रहता है। और इनका आ, किसी रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली आपने शायद पढ़ा भी हो कि 26% का रेवेन्यू प्रॉफिट ग्रोथ है, वो थोड़ा आप समझने, थोड़ा कंटेक्स्ट से लेना पड़ेगा आपको। हम बता रहे हैं कि इसका जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो इतना ज्यादा नहीं है, ईयर ऑन ईयर देखा जाए, क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपेयर कर रहे हैं तो वो अलग बात है, तो आपको थोड़ा सा वहां पे कॉशियस रहना है। इसकी प्रीमियम आज की तारीख के हिसाब से, सैटरडे के हिसाब से, इसकी प्रीमियम करीब 115 से 120 रुपए grey market में है। तो इसकी वजह से अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी इसकी कैलकुलेट करेंगे आपकी, अगर आप एक, अगर आप अज्यूम कीजिए 166 पर भी मिलता है आपको और हमने इसका एवरेज return देखा है 117 का प्रीमियम मिलेगा, तो आपका प्रॉफिटेबिलिटी 70.78% हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर। तो इतने एक महीने से कम में आपको इतना return मिल सकता है। अगर इसके प्रॉफिट की बात की जाए तो प्रॉफिट जो इसका पिछले ईयर ऑन ईयर था वो 6 करोड़ का था, पर इस बार वो बढ़ के 62 करोड़ का हो गया है। जैसे मैंने बताया प्रोडक्ट का जब रिजल्ट आने लगता है तो प्रॉफिटेबिलिटी एक्सपोनेंशियली ग्रो करती है। तो पूरे पिछले फाइनेंशियल ईयर में 62 करोड़ हुआ है, जबकि उससे पिछले साल केवल 6 करोड़ का प्रॉफिट था। तो ये बहुत अच्छा कंपनी आगे ग्रोथ दिखाने के रेफरेंस में, क्योंकि डिजिटल आगे बहुत डिमांड में है। एक बार इनके पास बड़े क्लाइंट आ गए तो फिर छोटे छोटे क्लाइंट सब आने लगते हैं इनके पास में। अब हम आपके लिए कंक्लूजन करते हैं।
पीजीएम एक एनालिसिस होता है जिसके थ्रू आप बता सकते हैं कि IPO का क्या रहेगा कंपनी के रेफरेंस में। तो पी स्टैंड्स फॉर प्रोडक्ट, इसके पास यूनिक प्रोडक्ट है जिनकी डिमांड आगे रहेगी डिजिटल के रेफरेंस में। इनका फ्रेमवर्क बहुत अच्छा है, जो सॉफ्टवेयर डेवलप करती है प्रोडक्ट वो भी एजाइल फ्रेमवर्क में होता है, तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट रहेगा आगे डिमांड के लिए। ग्रोथ, क्योंकि डिजिटल की ओवरऑल ग्रोथ करीब 40% है आगे आने वाले टाइम के लिए, तो इनकी ग्रोथ और इनका रेवेन्यू जो 95% के आसपास आता है, तो ग्रोथ ऐसी किसी आईटी कंपनी की नहीं है हो सकती है जैसी इस कंपनी की होगी डिजिटल के चलते हुए। और अगर आप इसके एम की बात करें तो मार्जिन्स, क्योंकि नीश प्रोडक्ट सेगमेंट में काम करते हैं तो मार्जिन आईटी कंपनीज के कंपैरिजन में ये ज़्यादा प्राइसिंग लगा सकते हैं अपने प्रोडक्ट के ऊपर और कस्टमर को ज़्यादा चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि एजाइल डेवलपमेंट का उनके पास अब क्रेडेंशियल्स आ गए, बहुत सारे क्लाइंट आ गए उनके पास में, तो उसके बेसिस पर नए नए क्लाइंट ऐड हो जाएंगे। तो मार्जिन अपनी मर्जी से कोट कर सकते हैं ये, क्योंकि नीश कंपनी है, इनके पास में बहुत सारे इन्होंने पार्टनरशिप की हुई है बहुत सारी कंपनीज के साथ में, यूएस में, यूके में, वो सारी डिटेल आपकी वेबसाइट पर मिल जाएगी, उतना टाइम नहीं स्पेंड करना चाहते हैं, पर आप समझिए इनके प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है इस सेगमेंट की, और मार्जिन इनका बहुत ज़्यादा रहेगा क्योंकि नीश प्रोडक्ट डेवलप करते हैं। तो हमारे हिसाब से आप इसको दो तरह से काम कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म गेन के हिसाब से तो आपका एक्सपेक्टेशन रहेगा कहीं पे भी 60% से लेकर 70% तक आपको प्रॉफिटेबिलिटी मिल जाएगी जब ये लिस्टिंग होगा इसका, तो उस हिसाब से आप इसमें अपना कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए। और अगर आप लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो हम 3 साल का जो टारगेट देंगे वो करीब करीब 500 रुपए का टारगेट हमारे हिसाब से रहेगा। दोस्तों, अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।